चीन अपने यहां मस्जितों को बंद कर रहा है, तोड रहा है या उनके उपियोग बदल रहा है। ये कहना है अंतराश्टी संगठन Human Rights Watch यानी HRW की एक रिपोर्ट का। HRW ने कहा है कि ये क्रैकडाउन चीन में इसलाम के प्रसार को रोकने के व्यवस्थित प्रयास का नतीजा है। चीन आधिकारिक रूप से नास्तिक देश है, लेकिन दावा करता है कि वहाँ धार्मिक सोतंतरता है। चीन में करीब दो करोड मुसल्मान रहते हैं। किन घाई, गांसूं और निंकिसियाया प्रांथ शामिल हैं। HRW की रिपोर्ट के मताबिक स्वायत शेत्र निंकिसियाया के एक गाउं में छे से तीन मस्जितों के गुंबद और मीनारों को हटा दिया गया। बाकी तीन के नमाज पढ़ने के मुख्य हॉल नश्ट कर दिये गए। HRW को मिली सेटिलाइट तस्वीरों में मस्जित के एक गोल गुंबद की जग है चीनी स्टाइल का पैगॉडा दिखाए दे रहा है। ये बदलाव अक्टूबर 2018 से जनवरी 2020 के बीच हुआ। चीनी मुसलमानों पर शोध करने वाली हैना थेकर ने BBC को बताया कि साल 2020 के बाद से निंक किसियाया में 1300 से ज्यादा मस्जिदों को या तो बंद कर दिया गया है या उनके इस्तमाल को बदल दिया गया। ये इस शेत्र की कुल मस्जिदों में से एक दिहाई हैं। चीन के राश्टपती शी जिनपिंग के शाशनकाल में कम्यूनिस्ट पार्टी ने धर्म को अपनी राजनी तिक विचारधारा और चीनी संस्कृती से जोड़ने की कोशिश की है। साल 2018 में चीन की कम्यूनिस्ट पार्टी की सेंट्रल कमिटी ने एक डॉकुमेंट पब्लिश किया था जिसमें मस्जिदों के नियंतरन का उलेक किया गया था। अधिक मस्जिदों को तोड़ें और कम का निर्मान करें और ऐसे धाचों की कुल संख्या को कम करने की कोशिश करें। इस दस्तावेज के मताबिक मस्जितों के निर्माण, लेयाउट और मस्जितों को मिलने वाले फंड पर सक्त निगरानी की जानी चाहिए चीन में मुसलमानों के दो मुख्य नसलिये सम्मू है हुई उन मुसलमानों के वन्शज हैं जो आठवी सदी में टैंक शाशन के दोरान चीन पहुँचे थे दूसरा सम्मू वीगरों का है जो अधिकतर शिंजियांग में रहते हैं चीन की सरकार का दावा है कि मस्जितों का समेकन यानि उन्हें एक जगह करना ये आम तोर पर तब होता है जब गावों को स्थाना अंतरित किया जाता है या एक साथ मिला दिया जाता है इससे मुसलमानों पर आर्थिक बोज कम हो रहा है लेकिन कुछ हुई मुसलमानों का कहना है कि इसका मकसद उनकी वफादारी को कम्यूनिस्ट पार्टी की तरफ मोरना है इसे चीनी करण की रणनीती कहा जाता है HRW की रिपोर्ट में उनके हवाले से कहा गया है कि जब लोग मस्जिदों में जाना बंद कर देते हैं तब प्रशाशन इसे मस्जिद को बंद करने के बहाने के रूप में इस्तिमाल करता है चीन की सरकार के इस अभियान से सिर्फ मुसलमान ही नहीं अन्य अल्प संख्यक धर्मों के लोग भी प्रभावित हुए हैं उधारन के लिए हाल के महीनों में ही चीन ने आधिकारिक और राजनाइक दस्तावेजों में तिबबत की जगह सिजांग शब्द के इस्तमाल को मनजूरी दी है ये इस शेत्र का मैंडरिन भाशा का नाम है प्रशाशन ने चर्चों से क्रॉस हटवा दिये हैं पादरियों को गरफतार किया गया है और ओनलाइन स्टोर से बाइबिल को भी हटवा दिया गया है चीन में हो रही इन गतिविधियों पर अभी तक तमाम मुस्लिम देशों ने चुप्पी साधी हुई है विशेशग्य इस चुप्पी के पीछे चीन की आर्थिक शक्ती और उसके पलटवार के डर को सबसे बड़ी वजह मानते हैं